Hello and welcome back. I am Dr. Rahil Chaudhary, eye doctor, cataract and refractive surgeon. आज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूं प्रैक्टिकल रेलेवेंस के लिए कि अगर आपकी आंख में चश्मे का नंबर है और इस चश्मे को हटाने का आप प्लान कर रहे हैं, लेज़र वाले ऑप्शन से प्लान कर रहे हैं, लेंस वाले ऑप्शन से प्लान कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कई तरह के ऑप्शन हैं आजकल चश्मा हटाने के लिए, जैसे कॉन्ट्यूरा हो गया, लेसिक हो गया, स्माइल हो गया, आईसीएल हो गया, आरएलई हो गया, कई तरह के ऑप्शंस हैं। तो अगर आप अपना चश्मा हटाने का प्लान कर रहे हैं तो आपकी आंखों की कौन से कौन से टेस्ट करने एब्सोल्युटली नेसेसरी हैं जिससे ऑपरेशन सक्सेसफुल हो और आगे जाके आंख में कोई प्रॉब्लम ना आए। देखिए, ये सारे टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी और सिग्निफिकेंट इसलिए हो जाते हैं क्योंकि ये जो ऑपरेशंस हैं ये कॉस्मेटिक ऑपरेशंस हैं। एक इंसान कराता है अच्छा दिखने के लिए, कन्वीनियंस के लिए, और ये ऑपरेशन जो होते हैं यूजुअली यंग लोगों में होते हैं, छोटी उम्र के लोगों में होते हैं जिनकी उम्र 20 से 30 साल के बीच में होती है और उनको इन्हीं आंखों के साथ आगे 70 साल जीना भी है। तो हम ये चाहते हैं कि ऑपरेशन बिल्कुल परफेक्टली हो, 100% सक्सेसफुल हो, किसी तरह की प्रॉब्लम ना ऑपरेशन के दौरान आए, ना ऑपरेशन के बाद आए और ना आगे के सालों में आए। तो एक एक करके मैं आपको आज डिटेल में समझाने वाला हूं कि कैसे कैसे आपके टेस्ट होंगे, किस टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है और कैसे कैसे आपका पूरा वर्कअप जो है वो प्रोसीड करता है। देखिए, इन सारी टेस्टिंग में 2 से 4 घंटे लग सकते हैं, तो आपको अपनी पेशेंस लूज नहीं करनी। ये सारा कुछ इसलिए करा जा रहा है ताकि कोई भी प्रॉब्लम किसी भी टाइम हमें आंखों में ना आए। तो जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो सबसे पहला चेक जो होता है उसको हम लोग कहते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन का मतलब होता है चश्मे का नंबर निकालना। ये रिफ्रैक्शन हम लोग मैनुअली भी करते हैं, जैसे आप देख रहे हैं आंखों के सामने लेंस लगा के और रेटिनोस्कोप से करा जाता है, और ये रिफ्रैक्शन हम ऑटोमेटेड मशीन के हेल्प से भी करते हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये मशीन है, इसका नाम है ऑटो रिफ्रैक्टोमीटर, कुछ लोग इसको एआर भी कहते हैं। ये हमें कंप्यूटराइज टेस्टिंग से बताती है कि चश्मे का नंबर कितना है। इसके बाद आपके आंखों के प्रेशर की जांच होती है। आंखों की प्रेशर की जांच इस मशीन से होती है जिसको हम लोग कहते हैं NCT, जिसका फुल फॉर्म है नॉन कॉन्टैक्ट टोनोमीटर। और इसमें से हवा का एक हल्का सा पफ आता है और आंख के अंदर का प्रेशर हमें पता लग जाता है। तो ये प्रेशर आपका बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए। इस टेस्ट के बाद हम आपकी आंख के पुतली के कुछ टेस्ट करते हैं, क्योंकि मेजॉरिटी ऑपरेशन हमारी आंख के पुतली पे करे जाते हैं, जो भी लेजर वाले ऑपरेशन होते हैं।
तो इसमें सबसे पहला जो टेस्ट करते हैं और जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट है उसको हम लोग कहते हैं पेंटाकैम टेस्ट। तो ये आप मशीन देख सकते हैं, ये पेंटाकैम की मशीन है। ऐसे ही एक और तरह का टेस्ट होता है जिसको कहते हैं ऑक्यूलाइजर टेस्ट। ये भी एक पेंटाकैम का जैसा टेस्ट होता है। तो ये आप देख सकते हैं ये ऑक्यूलाइजर की मशीन है और इससे भी पुतली की रिपोर्ट्स हम कुछ निकालते हैं और ये इस तरह की रिपोर्ट इससे निकलती है। तो आप ये देख सकते हैं रंग बिरंगे से मैप्स हैं जिसकी सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है। इसके बाद जो आपका टेस्ट होता है उसको हम लोग कहते हैं टोपोलाइजर टेस्ट। ये टेस्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो लोग कॉन्ट्यूरा से अपना चश्मा हटा रहे हैं। इस टोपोलाइजर टेस्ट से हम लोग पुतली के ऊपर जो भी इरेगुलरिटीज होती हैं उनको मैप कर सकते हैं और उनको ठीक कर सकते हैं। इसके बाद जो आपका टेस्ट होगा उसको हम लोग कहते हैं स्पेकुलर टेस्ट या specular microscopy. Specular microscopy basically हमारी आंख में जो पुतली होती है उसके पीछे की जो लेयर है उसकी टेस्टिंग होती है, क्योंकि अगर इस पीछे की लेयर में कोई प्रॉब्लम हो तो फिर हम आपके चश्मे का नंबर नहीं हटा सकते। इसके बाद जो आपका टेस्ट होता है उसको हम लोग कहते हैं आई ट्रेस। तो आई ट्रेस बेसिकली एक एब्रोमीटर है और इस टेस्ट से हम लोग काफी सारी चीजें पता कर सकते हैं कि कॉर्निया में कोई एच ओ ए या हायर ऑर्डर अब्रेजन्स तो नहीं है, हमारे आंखों के एंगल्स बिल्कुल परफेक्ट हैं, हमारी आंख में विजुअल एक्सेस कहाँ है जहां पे ऑपरेशन होगा। तो ये मशीन हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देती है सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद जो है आपका ड्राई आई टेस्ट होता है, क्योंकि अगर आंख में ड्राइनेस की प्रॉब्लम है तो हम ये सारे ऑपरेशंस नहीं करना चाहते, क्योंकि इन सारे लेजर सर्जरी से ड्राइनेस बढ़ती है। तो ऑलरेडी आंख में ड्राइनेस है तो हम लोग इन सब प्रोसीजर्स को प्रेफर नहीं करते। फिर हम लोग एक लेंस वाला प्रोसीजर करते हैं जिसको आईसीएल कहते हैं और उसको आंख में डाला जाता है, क्योंकि ये लेंस आंख में ड्राइनेस नहीं बनाता। तो ड्राइनेस के बेसिकली आपके दो तरह के टेस्ट होंगे। सबसे पहला टेस्ट होता है मैनुअल टेस्टिंग, जहां पे एक टेस्ट जिसको शर्मर टेस्ट कहते हैं, उसमें आंखों में कुछ पेपर्स लगाए जाते हैं और उससे देखा जाता है कि आंख में कितने आंसू हैं। दूसरा टेस्ट आपका होगा टीयर फिल्म ब्रेकअप टेस्ट, जहां पे आंख में थोड़ा सा डाई लगा के देखा जाता है कि आंखों में कितनी ड्राइनेस है। और तीसरा टेस्ट होता है आपका लिपी व्यू टेस्ट, जहां पे हम इस मशीन, ये जिसको लिपी व्यू कहते हैं, इसकी हेल्प से हम पूरी ड्राइनेस प्रोफाइल आपकी चेक करते हैं। और अगर हमें इन सारे टेस्ट में कोई भी डाउट लगता है तो फिर हम एक ई आई टेस्ट करके देखते हैं, जो और ज़्यादा एडवांस टेस्ट होता है, उसमें हमें और डिटेल्स मिलती हैं। इसके बाद आपके डायलेटेड टेस्ट जो हैं वो शुरू हो जाते हैं। तो ये सारे टेस्टिंग के बाद आंखों में ड्रॉप्स डाली जाती हैं और आंखों को करीब 15 से 20 मिनट तक बंद करके बैठना होता है, जिससे आंख की जो पुतली है, जो काली पुतली है, वो फैल जाती है।
काली पुतली फैलने के बाद सबसे पहले आपका डायलेटेड रिफ्रैक्शन होता है कि पुतली फैला के आंख के चश्मे का नंबर कैलकुलेट करा जाता है, उससे हम और ज्यादा एक्यूरेटली इस चश्मे के नंबर को निकाल सकते हैं। इसके बाद आपके पर्दे का चेकअप होगा। पर्दे का चेकअप हम आंख में जो पीछे वाला हिस्सा है इसको पर्दा कहते हैं और इसको प्रॉपरली चेक करना जरूरी है कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। स्पेशली हम इसमें ये देखना चाहते हैं कि पर्दे में कोई कमजोरी तो नहीं है, पर्दे में कोई लैटिस होल या टीयर तो नहीं है, क्योंकि अगर इस तरह की कोई भी चीज मिलती है तो पर्दे में एक बराज लेजर करके उसको ठीक करना पड़ता है। तो ये जो टेस्ट है ये भी हम दो तरीके से करते हैं। पहला मैनुअली करा जाता है जहां पे एक डॉक्टर इंस्ट्रूमेंट यूज करता है इनडायरेक्ट ऑप्थैल्मोस्कोप। तो ये आप देख सकते हैं ये जो ऑप्थैल्मोस्कोप है इस तरह से आंख में लग जाता है और आंख के अंदर लाइट डाल के पूरे पर्दे को चेक करा जाता है कि पर्दे में कोई कमजोरी तो नहीं है। इसके बाद यही टेस्ट हम ऑटोमेटेड भी करते हैं। तो जैसे आप ये देख रहे हैं एक मशीन है जिसको हम लोग कहते हैं ऑप्टोस, और ये पूरे पर्दे की फोटो लेती है और उसमें हम ये बता देती है कि पर्दे में कोई लीजन, लैटिस होल वगैरह तो नहीं है, जिसको ठीक करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके बाद अगर आपके डॉक्टर को कोई और डाउट लगता है तो हम पर्दे का एक टेस्ट जिसको कहते हैं ओसीटी, उसको भी करके देखते हैं, और पर्दे का एक और टेस्ट जिसको हम एंजियोग्राफी कहते हैं उसको भी करके देखते हैं। लेकिन आपको ये समझना है इन सारे टेस्टिंग में कोई पेन नहीं होती, कोई इरिटेशन नहीं होती, अनकंफर्टेबल पेशेंट नहीं होता, बस अलग-अलग मशीनों में बैठ के बटन दबा के इन टेस्टिंग को किया जाता है। उसके बाद कभी-कभार अगर हमें किसी भी चीज में डाउट लगता है तो कॉर्विस नाम की टेस्टिंग भी हम करते हैं, जिससे हमें और इंफॉर्मेशन मिलती है कॉर्निया के स्ट्रेंथ के बारे में। इसके बाद स्पेशल सिचुएशंस में, जैसे मान लीजिए अगर आप आरएलई से अपना चश्मा हटवा रहे हैं तो इस ऑपरेशन में आपके तीन टेस्टिंग और होगी। पहला टेस्ट होता है जिसको हम लोग कहते हैं ऑप्टिकल बायोमेट्री, जो ये आईओएल मास्टर 700 से किया जाता है। फिर एक टेस्ट लेंस स्टार पे होता है, फिर एक टेस्ट अल्ट्रासाउंड से होता है और एक टेस्ट वेरियन से होता है। लेकिन ये टेस्ट उन लोगों के लिए सिग्निफिकेंट ज्यादा है अगर हम आरएलई से आपका चश्मा हटा रहे हैं। सो, अक्सर टेस्टिंग में प्रोसीड करते हुए हमें पता लग जाता है कि, कि आपको कौन सा प्रोसीजर ज्यादा सूट करेगा एंड अकॉर्डिंगली उसके लिए भी हम टेस्ट कर लेते हैं। इसके बाद आपका जो टेस्ट होता है उसको कहते हैं स्लिट लैंप टेस्ट। तो इस तरह की मशीन होती है स्लिट लैंप, जहां पे डॉक्टर आपकी आंख को मैग्नीफाई करके चेक कर सकता है कि आंख में कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है।
अच्छा, अगर आप आईसीएल से चश्मा हटा रहे हैं तो हमने फिर आंख को मेजर भी करना होता है। तो अक्सर मेजरिंग इन्हीं टेस्टिंग में हो जाती है, लेकिन एक मेजरमेंट हम मैनुअली भी करते हैं। तो माइक्रोस्कोप के नीचे लिटाकर मैनुअली अपने हाथों से भी मेजर करते हैं। तो मैनुअल और ऑटोमेटेड जब मेल खाती है तो हम 100% श्योर हो जाते हैं कि हमारी मेजरमेंट्स बिल्कुल परफेक्ट आई हैं। फिर जब आप सर्जरी से पहले आते हैं तो और टेस्टिंग होती है डबली श्योर होने के लिए कि सब कुछ ठीक है। वो सारा कुछ मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा, उसका एक और वीडियो बनाऊंगा। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूं उसकी सिग्निफिकेंस ये है कि अगर आप अपना चश्मा हटाने का प्लान कर रहे हैं तो इन सारे टेस्ट को कराना ज़रूरी है। इनमें से कोई भी टेस्ट आप मिस नहीं कर सकते। हर टेस्ट आंख की अलग चीज़ को चेक कर रहा है। कोई भी टेस्ट मिस हुआ तो ऑपरेशन के टाइम एक रिस्क आ जाता है, और स्पेशली कॉस्मेटिक सर्जरी में जब हम ये मानते हैं कि ये ऑपरेशन अच्छा दिखने के लिए या कन्वीनियंस के लिए कराया जा रहा है, ये कोई बीमारी नहीं है, इस तरह के ऑपरेशन में हम किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहते। तो पूरी वीडियो को थोड़ा सा समअप करके आपको क्विकली बता रहा हूं कुछ टेस्टिंग कैसे कैसे होनी है। तो सबसे पहला टेस्ट होता है आपका रिफ्रैक्शन का। रिफ्रैक्शन में हम मैनुअली भी करते हैं, ऑटोमेटेड भी करते हैं। फिर आपके टेस्ट होता है आंखों के प्रेशर का जो एनसीटी से करा जाता है। फिर आपका पेंटाकैम टेस्ट होगा, ऑकुलाइजर टेस्ट होगा, टोपोलाइजर टेस्ट होगा, फिर आपका आई ट्रेस टेस्ट होगा, स्पेकुलर का टेस्ट होगा। फिर आपके पर्दे के टेस्ट होते हैं जहाँ पे indirect ophthalmoscopy, Optos, OCT, angiography, इन सब टेस्ट से पर्दे को चेक करा जाता है। फिर आपके ड्राई आई के टेस्ट होते हैं जहां पे लिपी फ्लो, शर्मर और टीयर फिल्म ब्रेकअप टाइम को चेक करा जाता है। हो सके तो ई आई टेस्ट भी हो सकता है। फिर आपके दूसरे टेस्ट आ जाते हैं जो लेंस वाले ऑपरेशंस में यूज होते हैं, जैसे आपका लेंस स्टार हो गया, आपका आई ओ एल मास्टर हो गया, आपका वेरियन हो गया एंड आपका ultrasound A and B scan हो गया। एंड फिर अगर स्पेशली आई सी एल्स अगर हम करा रहे हैं तो उनके लिए कुछ मेजरमेंट टेस्ट मैनुअली भी हमें करने पड़ते हैं। और फाइनली जो टेस्ट होता है वो होता है स्लिट लैम्प टेस्ट, जहां पे एक डॉक्टर स्लिट लैम्प मशीन में बैठ के आंखों को चेक करता है। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको और क्लैरिटी मिली होगी। आपके मन में और कोई भी डाउट है तो मेरे से पूछ सकते हैं। तब तक के लिए thank you very much for watching this video and I will be back very soon.